अब आपको दिखाते हैं एक दुर्घटना नमस्ते भाई और बहलो अब आज हम आपको अनुशासन का मतलब बताने वाले हैं एक अनुभावी इनसान के द्वारा अनुशासन अनुशासन का मतलब होता है जीवन की वेवस्ता को अनुशान करना किसी भी नियम को मान कर चलना जीवन के पत्तिक कार्ज को नियम कर अनुसार करना ही अनुसासन है जैसे कि आप स्कूल में जैसे प्ड़ते हो टीचर आपको हो मोग देता है आप उसको ठीक समय पे सही धंग से करके टाइम टुटाइम टीचर को देते हो तो टीचर्स भी देखता है कि हाँ ये डिसिप्लीन मेंटेन करके हर काम को सही धंग से करता है इसी को अनुशासन करते हैं किसी भी काम को धंग से करना इसे अनुशासन करते हैं अनुशासन के बेगर कोई भी देश या कोई भी चलिए अब आपको एक अनुशासित कक्षा दिखाते हैं अब अनुशासन हीन कक्षा अरे दोस चल खेलने चलते हैं नहीं नहीं मेरी परिक्षा है अरे चलना यार पाच मिनिट के लिए मज़ा आएगा यार चलना यार तू हमेशा ऐसा ही करता है चल यार छोड़ अरु चलना याज तू अर्ए तू कि दोस कैसा है सुपाडी खाएगा ना अरे यार यार नहीं कि आखूंग नगा यार नहीं खाओंगा हट यार नहीं खाओंगा हट यार नहीं खाओंगा हट यार एक उडियों से देना तो हुँ वी एक मिनिट लेना है कि नहीं लेना है नहीं भईया मुझे नहीं लेना है एक नहीं किताब हुँगा और उसे मजासे परूँगा पी दूख रहा है यह थे अनुसाशन के महत्वव यह थे अनुसाशन के महत्वव हमें भरोसा है कि आप आज से अपना हर काम अनुसाशन से करेंगे और आगे चल कर सफलता प्राप्ट करेंगे इसे के साथ हम अपना वृत चित्र पूरा करते हैं धन्यवाद प्राप्ट प्राप्ट अनुसाशन प्राप्ट झाल झाल